सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए कमाल के वीडियो में। तो आज मैं लेकर आ चुका हूँ supergirl का सीजन वन का एपिसोड नंबर ट्वेंटी। पर उससे पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि मैंने एक क्यू एंड ए अनाउंस करा हुआ है जिसमें आप लोग मेरे बारे में और काफ़ी सारी चीज़ें जान सकते हैं। तो इसी वजह से आपको जो भी मेरे बारे में जानना हो उसे कमेंट में ज़रूर टाइप कर दीजिएगा और मैं कोशिश करूंगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सवाल के जवाब दे पाऊँ। तो चलिए चलते हैं सीधा कहानी की तरफ। तो इस एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहां पर पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। तब हम लोग देख पाते हैं कि कारा और एलेक्स आमने सामने होते हैं और ये दोनों एक दूसरे से लड़ने के लिए तैयार थे। तब एलेक्स कारा के ऊपर पहले हमला करती है, पर क्योंकि कारा एलेक्स को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती थी तो इसी वजह से ये बस डिफेंस करती रहती है। पर एक समय ऐसा आता है जिसमें एलेक्स कारा को जान से मारने ही वाली थी कि तभी बीच में एलिजा आ जाती है, जो कि एलेक्स को समझाने लगती है कि तुम हमारे घर में सबसे ज्यादा ही ताकतवर हो, तो इसी वजह से तुम्हारे ऊपर काबू करना इतना आसान नहीं होना चाहिए। अब इस बात को सुनते ही एलेक्स कुछ सोचने लगती है और वो वापस से सही हो जाती है। अब सबसे पहले तो वो अपना सूट बंद कर कर कारा को गले लगाती है और उससे सॉरी बोलती है। और अब इसके बाद ये सारे लोग वही काम करने जाते हैं जो कि ये पिछले एपिसोड में करने वाले थे, मतलब कि कारा का मैसेज दूसरों तक पहुंचाना। और अब supergirl प्लान के अकॉर्डिंग एक ब्रॉडकास्टिंग करती है जिसमें कि वो अपने सिंबल और बाकी सभी को अपनी बातों से सही करने की कोशिश करने लगती है और थोड़ी ही देर में ये इसमें सफल भी होने लगती है, क्योंकि विन जेम्स और सिटी के बाकी सारे लोग जिनकी कभी supergirl ने मदद करी थी वो supergirl के सिंबल को देखकर बहुत ज्यादा ही मोटिवेट हो जाते हैं और अब मैरिड प्रोग्राम उनके ऊपर कुछ भी असर नहीं कर पा रहा होता। इस बात को देखते हुए supergirl और बाकी सारे काफी ज्यादा खुश होते हैं। वहीं हम लोग देख पाते हैं कि नॉन और इंडिगो इन सब चीजों को देखने के बाद बहुत ज्यादा ही शौक होते हैं। इंडिगो वापस से नॉन को बोलने लगती है कि तुम्हें इस चीज की पावर बढ़ा देनी चाहिए और इसी के साथ नॉन कुछ सोचने लगता है। एक दिन जब कारा जाकर जेम्स और विन से मिलती है तो ये काफ़ी ज़्यादा ही खुश होती है और तब जेम्स को क्योंकि ये भी याद आ गया था कि कारा ने उसे लास्ट टाइम किस करा था, तो इसी वजह से ये कारा से इस बारे में पूछने लगता है। तब कारा इसे बताती है कि हाँ, ऐसा सच में हुआ था। इस बात को सुनने के बाद जेम्स को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और ये अपना जवाब देता कि इतने में ही यहाँ पर कैट आ जाती है जो कि इन तीनों को ही बहुत सारा काम दे देती है। वैसे मेरे काफ़ी सारे दोस्त हैं जो कि मुझसे पूछते रहते हैं कि आप यूट्यूब पे से अर्निंग कितनी कर लेते हो। भाइयों, यूट्यूब से तो अभी मेरी ज़्यादा अर्निंग नहीं होती, पर मैं अर्निंग करने के लिए एक ऐप में गेम खेलता हूँ और उस ऐप का नाम है विंजो और उसी के बारे में मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, जो कि भारत का बिगेस्ट गेमिंग प्लेटफॉर्म है, जहां पर आप लोग ludo, cricket, call brick, pool जैसे सत्तर प्लस गेम खेलकर जीत सकते हो पचास लाख रुपए तक कैश प्राइज। और यही नहीं, मैं तो अपनी I P L की फैंटेसी टीम्स भी यहीं पर बना रहा हूं और यहां पर खेलने पर डरना मत, तुम्हें यहां पर अपने जैसे ही रियल प्लेयर्स मिलेंगे तो जीतना भी ईजी है एकदम। और तुम लोग अपना सारा जीता हुआ पैसा ईजिली विड्रॉ कर सकते हो अपने पेटीएम, यू पी आई और बैंक ट्रांसफर के थ्रू। वैसे यहाँ विंजो स्टोर भी है जहाँ तुमको मिलेंगे फ्री फायर डायमंड इंडिया में चीपेस्ट प्राइस पर और तुम biggest brand like Myntra, Hotstar, Domino's etcetera के डिस्काउंट कूपन भी खरीद सकते हो। सो पैसा जीतो भी और पैसा बचाओ भी। बाकी और क्या चाहिए भाई तुम्हें, के टी एम, रॉयल इनफील्ड या फिर आईफोन थर्टीन।
भाई वो भी मिल रहा है यहाँ पर, बस तुम्हें जाकर सिर्फ स्पिनर घुमाना है, तो जाओ करो डाउनलोड। और क्योंकि मुझे पता है तुम लोग काफी ज्यादा आलसी हो, तो तुम सभी आलसी लोगों के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में ही डाल दिया है, और वो भी पचास रुपए बोनस के साथ, तो इसी वजह से आज ही डाउनलोड करना। वापस से आते हैं मेन स्टोरी की तरफ। वहीं हम लोग देख पाते हैं कि डी ई ओ के मेन बेस में मिस्टर लेन पहुंच जाते हैं, जो कि जॉन जोन्स को गिरफ्तार करने के लिए आए थे। अब इस बात को देखते हुए पहले तो लूसी इनको रोकने की काफी ज्यादा कोशिश करती है, पर मिस्टर लेन नहीं मानते और वो जॉन जोन्स को गिरफ्तार कर लेते हैं। वहीं हम लोग देख पाते हैं कि कारा और एलेक्स दोनों ही एलिजा को डी ई ओ के मेन बेस में बुलाकर एक रूम में लेकर जाते हैं और यहाँ पर ये इसे बता देते हैं कि डेनवर अभी जिंदा है। अब क्योंकि ये खबर एलिजा के लिए काफी ज्यादा ही शॉकिंग थी, तो इसी वजह से ये तरह तरह के सवाल पूछने लगती है। तब एलेक्स इसे बताती है कि भले ही कुछ भी हो जाए, मैं प्रोजेक्ट कैडमस वाली जगह पर जाऊंगी जैसे ही हम नॉन को पकड़ने में सफल हो जाएंगे। इस बात को सुनने के बाद एलिजा को काफी ज्यादा अच्छा लगता है, पर तभी मैक्सवेल आकर supergirl को अपने साथ ले जाता है और इसे बताता है कि मुझे मेरे नेटवर्क के थ्रू पता चला है कि नॉन अपनी शिप में से मैरिट प्रोग्राम की रेस को बढ़ाने वाला है, और अगर ऐसा होता है तो हम सभी लोग मारे जाएंगे, क्योंकि उस रेस को सिर्फ क्रिप्टोनियंस ही झेल सकते हैं। इसी वजह से या तो हमें उनके शिप को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा, नहीं तो हमें खुद ही मरना पड़ेगा। अब इस बात को सुनने के बाद supergirl काफी ज्यादा शॉक होती है, क्योंकि अब इसने डिसाइड कर लिया था कि ये सभी लोगों को बचाएगी, तो इसी वजह से ये मैक्सवेल से बोलती है कि तुम इस बारे में और किसी को भी मत बताना। कारा अपने ऑफिस में जाकर सबसे पहले तो विन के पास जाती है और इससे बोलती है कि तुमने मेरा बहुत ज्यादा साथ दिया है, तो इसी वजह से मैं तुम्हें thank you बोलना चाहती हूँ। तब पहले तो विन के कारा की बातें समझ में नहीं आ रही होती। कारा इसे ज्यादा ना समझाती हुई यहाँ से सीधा कैट के पास जाती है और इससे बोलती है कि आप मेरी बहुत अच्छी ही दोस्त हो, तो इसके लिए शुक्रिया। तब पहले तो कैट को लगता है कि कारा इसको मक्खन लगाने के लिए आई है, इसी वजह से ये इसे कुछ भी नहीं बोलती और ओवर रिएक्ट करती हुई यहाँ से चली जाती है। अब आगे कारा जेम्स के पास जाती है और इससे बोलती है कि तुम्हें अपने लिए कोई अच्छी सी लड़की ढूंढ लेनी चाहिए। ये सुनने के बाद जेम्स पूछता है तो हमारे रिलेशनशिप का क्या होगा। जवाब में कारा बोलती है कि मैं तुम्हारे लिए अच्छी नहीं हूँ। अब इस बात को सुनने के बाद जेम्स काफी ज्यादा शॉक होता है, क्योंकि अब ये भी कारा के प्यार में पड़ गया था और अब ये कारा से इस चीज की वजह पूछने का ट्राई करता है, पर कारा इसे कुछ भी ना बताती हुई यहाँ से चली जाती है। और अब ये सब देखने के बाद जेम्स तो काफी ज्यादा ही उदास हो जाता है। आगे हम लोग देख पाते हैं कि कारा जाकर जॉन को इन सब चीजों के बारे में बताती है। जॉन इसे समझाने की कोशिश करता है कि तुम ऐसा नहीं कर सकती, क्योंकि अभी इन लोगों के पास ज्यादा समय नहीं था। इसी वजह से कारा बोलती है कि मुझे तो वैसे भी यहाँ पर कार्लेल को प्रोटेक्ट करने के लिए भेजा गया था और मैं कार्लेल को प्रोटेक्ट तभी कर पाऊंगी जबकि ये अर्थ प्रोटेक्ट रहेगी, तो इसी वजह से मुझे मेरा सेक्रीफाइस देने दो। क्योंकि जॉन भी समझ गया था कि ये सब करना जरूरी है, तो इसी वजह से ये अभी कारा को नहीं रोकता। और अब कारा यहाँ से नॉन को रोकने के लिए जाने लगती है, पर तभी जॉन बोलता है कि मुझे भी फ्री करो, मैं भी कारा के साथ जाना चाहता हूँ। अब इस बात के लिए पहले तो मिस्टर लेन एग्री नहीं करते, बाद में जॉन किसी तरह इन्हें मना लेता है और तब लूसी भी जॉन की मदद करती है। यही सब देखते हुए मिस्टर लेन को जॉन को फ्री करना पड़ता है। और अब क्योंकि डी ई ओ के पूरे बेस में पता चल गया था कि मैरिट प्रोजेक्ट की रेस बढ़ने वाली है, तो इसी वजह से सभी चौकन्ने थे और अभी किसी को ये नहीं पता था कि कारा अपना सेक्रीफाइस करने जा रही है। इन्हें तो बस यही लग रहा था कि कारा और जॉन नॉन और इंडिगो को रोककर वापस आ जाएंगे। आगे हम लोग देख पाते हैं कि कारा जॉन नॉन और इंडिगो से एक खाली मैदान में मिलते हैं और यहीं पर ये सारे लोग लड़ने वाले थे।
तब पहले तो कारा नॉन को प्यार से समझाने की कोशिश करती है कि आस्ट्रा पहले ऐसा चाहती होगी पर बाद में वो सुधर गई थी और वो चाहती थी कि कोई भी ना मरे, साथ ही उसने ही मुझे मैरिट प्रोजेक्ट को रोकने के लिए बोला था। अब इस बात को सुनने के बाद नॉन इस बात पर जरा भी भरोसा नहीं करता और बोलता है कि आस्ट्रा कभी भी ऐसा नहीं चाहती होगी। और अब इन्हीं बातों के साथ इन सभी लोगों में लड़ाई होने लगती है और साथ ही नॉन मैरिड प्रोग्राम की रेस को भी बढ़ा देता है, जिस वजह से सभी लोगों को बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही थी। और कुछ ही देर में वो रेस मैक्सिमम होने वाली थी, जिसको सुनते ही सभी लोगों की जान चली जाती। यही सब देखते हुए कारा किसी न किसी तरह इन लोगों को मारने पीटने लगती है, जिसमें कि इंडिगो जॉन से लड़ रही थी और कारा नॉन से। और पैरेलल में हम लोग देख पाते हैं कि डी ई ओ के एजेंट भी इन सब की मदद कर रहे थे, पर क्योंकि मैरिड प्रोग्राम की रेस धीरे धीरे बढ़ती जा रही थी तो इसी वजह से शहर के सभी लोगों के साथ डी ई ओ के मेन बेस में जो भी लोग होते हैं उन सबको बहुत ज्यादा ही तकलीफ होने लगती है और इनके सर में इतना ज्यादा दर्द होने लगता है जो कि असहनीय था। लेकिन ये फिर भी किसी न किसी तरह कारा और जॉन की मदद करे जा रहे थे और उन्हें बताए जा रहे थे कि इन लोगों से किस तरह निपटना है। दूसरी तरफ हम लोग देख पाते हैं कि कारा और नॉन एक दूसरे के ऊपर अपनी आई रेस की मदद से हमला करते हैं, जिसमें पहले तो कारा हार रही होती है और यही सब सोचती हुई ये नॉन को बहुत कड़ी टक्कर देने लगती है। और उसी वक्त हम लोग देख पाते हैं कि इंडिगो जॉन के ऊपर भी भारी पड़ने लगती है, पर क्योंकि जॉन ने भी वही सब सोच लिया था जो कि कारा ने सोचा था, इसी वजह से जॉन बड़ी आसानी से इंडिगो के दो टुकड़े कर देता है। और उसी वक्त कारा जॉन का जुनून देखती हुई नॉन के ऊपर बहुत खतरनाक हमला करती है, जिस वजह से नॉन की तो आंखें ही फूट जाती हैं। और इसी के साथ ये लोग जीत जाते हैं। पर तभी इंडिगो बोलती है कि तुम लोग नहीं जीत सकते, क्योंकि मैंने स्पेसशिप में पहले ही ऐसा डिवाइस फिट कर दिया था जिसकी मदद से मैरिड प्रोग्राम को बंद नहीं करा जा सकता और कुछ ही देर में तुम लोग हार जाओगे। इस बात को सुनने के बाद कारा काफी ज्यादा शॉक होती है और अब ये डिसाइड करती है कि ये नॉन की स्पेसशिप को उठाकर स्पेस में ले जाएगी, जिसकी वजह से मैरिड प्रोग्राम की रेज अर्थ के एटमॉस्फेयर तक नहीं पहुंच पाएंगी और सभी लोग वापस से बच जाएंगे। तब एलेक्स कारा को काफी ज्यादा रोकने की कोशिश करती है, क्योंकि इससे कारा की जान भी जा सकती थी, क्योंकि इन्हें नहीं पता था कि कारा वैक्यूम में जाकर सांस ले पाएगी या नहीं। पर कारा नहीं मानती और इसी वजह से एलेक्स रोती हुई कारा को रोकने की कोशिश करने लगती है। तब कारा इसे किसी तरह समझाकर स्पेसशिप को स्पेस में लेकर चली जाती है। वहाँ पर पहुंचने के बाद मैरिड प्रोग्राम अपने आप ही बंद हो जाता है, पर क्योंकि कारा भी वहाँ पर सांस नहीं ले पा रही थी तो इसी वजह से ये भी बेहोश हो जाती है। और आगे जब कारा की आंख खुलती है तो ये अपने आप को डी ई ओ के मेन बेस में पाती है। तब जाकर हमें पता चलता है कि कारा को किसी न किसी तरह बचा लिया गया था। और अब क्योंकि ये सब इस मिशन में जीत गए थे तो इसी वजह से ये लोग काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं। तब मिस्टर लेन यहाँ पर आकर वापस से जॉन को यहाँ का हेड बना देते हैं। तब ये सब देखने के बाद ये लोग और ज्यादा खुश हो जाते हैं। आगे हम लोग देख पाते हैं कि कारा जब अपने ऑफिस में पहुंचती है तो यहाँ पर इसे सुपरमैन का मैसेज आता है, जो कि इसे बोलता है कि तुमने एक बार फिर से सिटी को बचा लिया। और अब एक बार फिर से सुपरमैन इसको thank you बोलता है, क्योंकि इसकी वजह से ही सभी लोग जिंदा थे। अब कारा सुपरमैन से बातें कर ही रही थी कि इतने में ही यहाँ पर कैट आ जाती है, जिस वजह से कारा को अपना कंप्यूटर बंद करना पड़ता है। तब कैट कारा से बोलती है कि तुम्हें यहाँ से निकाला जाता है। अब इस बात को सुनने के बाद कारा के तो कुछ भी समझ में नहीं आता। कैट कारा का सामान उठाकर एक नए रूम में ले जाती है और बोलती है कि तुम्हें वहां से निकालकर यहाँ पर शिफ्ट करा जाता है और अब तुम्हारा प्रमोशन हो गया है। इस बात को देखते हुए कारा को काफी ज्यादा अच्छा लगता है। तब कैट बोलती है कि तुम भी मेरे लिए बहुत ज्यादा ही स्पेशल हो। और अब कैट के मुंह से सामने सामने ये सारी बातें सुनकर कारा और ज्यादा ही खुश हो जाती है।
और अब इसी वजह से ये अपने घर में पार्टी रखती है जिसमें कि विन और जेम्स को भी बुलाया गया था। अब रात में एलिजा पार्टी के दौरान इनसे पूछती है कि तुम डेनवर को बचाने के लिए क्या करोगे। इस पर एलेक्स बोलती है कि हम लोग प्रोजेक्ट कैडमस के तह तक जाएंगे और वहीं पर हमें हमारे डैड वापस मिल जाएंगे। अब जेम्स कारा को साइड में लेकर जाता है और इससे बोलता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। बात को सुनने के बाद कारा काफी ज्यादा शॉक होती है। तब जेम्स इसे एक फोटो दिखाता है जो कि इसने कारा के लिए ली थी और उस फोटो में अपने आप को देखकर कारा काफी ज्यादा ही खुश होती है। अब ये सब लोग इन सब चीजों को देखकर खुश हो ही रहे थे कि इतने में ही स्पेस से एक अनजान पॉड आकर जमीन पर क्रैश करता है और उसे देखने के लिए ये सारे उस जगह पर जाते हैं। कारा उस पॉड को देखकर बोलती है कि ये क्रिप्टॉन से है। अब जॉन इसे रोकने की कोशिश करता है कि अभी उस पॉड को मत खोलो क्योंकि हमें नहीं पता कि उसके अंदर क्या है, पर supergirl उसको खोल देती है और उसके अंदर जो भी था उसे देखकर कारा काफी ज्यादा शॉक हो जाती है। और अभी हमें नहीं बताया जाता कि उस पॉड के अंदर क्या था। और अब इसी के साथ इस सीरीज का सीजन वन कंप्लीट होता है। तो आप लोग कमेंट में बता दीजिएगा कि मैं supergirl को ही कंटिन्यू करूं या फिर डेयरडेविल सीरीज लाऊं। उम्मीद है कि एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करना और वीडियो को भी लाइक करना। मैं ऐसी ही और मजेदार एक्सप्लेनेशन वीडियोस लाता रहूंगा। तब तक के लिए टाटा और गुड बाय।